सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोखान चैनल को और बेल आइकन दबाईए सबसे पहले व्लॉग देखने के लिए मौसम तो काफी बढ़िया हो रहा है दो दिन से मतलब की अच्छा मौसम हो चगा है तो कल आ रही थी आंदी तो अब है मौसम बहुत ही ओसम तो आज ही करेंगे हम अपने गाड़ी के इंदर कुछ ओसम तो सोचाता मैंने अगर मौसम अच्छा हुआ तो गाड़ी के उपर के है मेरा लख जाता है तो मैरे पहले की लाइट में बहुता क्या था मैं अगर गारी अगर रात में अगर दीखता आ नहीं कि कुछ आगता नहीं कर रहां वो आप देख सकते हो पोड़ी Coach रहा हिए तो मैंतला दोनों लाइट से वह पोरी मेरी येलो हो रखिए है अभी तो फ्लाल तो सोच रहा हूं कि इस लाइट को ऐसी रहने देता हूं क्योंकि मैं प्लैनिंग कर रहा हूं इसके अंदर कुछ युनिक काम करने के लिए युनिक लाइक प्रोजेक्टर वगएरा है चैडी प्रोजेक्टर वगएरा यह सब लगाने के इस वज़े से ऐसी छोड़ देता हूं अभी एजिटिब और बात आती है परफॉमेंस की लाइट की तो परफॉमेंस की लाइट के अगर हमने देखनी है तो इसके लिए मैंने मंगा यह एक ओक्स बीम से बार मंगा यह तो बार है वो 22 इंची की बार है और काफी अच्छी लाइट से और उसकी पावर भी है बहुत अच्छे क्यार आउक्स बीम तो मानी जाती है लाइट के मामले में नमबर वन तो दिखातों में आपको लाइट और लाइट सी क्वालिटी देखके आप भी बोलोगे बाइट चीज तो ओक्स बीम किया तो चलिए लाइट दिखाते है तो यह आज़त आपना ओक्स बीम के बारकाल बॉक्स है और चलिए इसको अन्बॉक्स करके देखते हैं तो यह पूरा अपना डारेक्ली चाइना से आया वा है तो इसको कटे अन्बॉक्स कि अग्स अतर पहले आप देखने को मिल जाती है जुशके अंदर पेपर श्रूप कि अन्दर ब्रैक्कत अ गयरा है तो इसको भी फार बाहरा निकाल लेते हैं तो यह आगा इसको अ जते करने लगने वालों को है यह जह च envisioned white तो अपनी डान Olympics अ और भी ज़ादा करने वाली जो आप समसके का नदर बैद की यह बनी यह पूरी और तो गलाइज की कर देगा आप देख पार हूँ है पीछ सजोकेट यहां पर यह इसका एक फ्यूज तो मतलब काफी अच्छी वाइरिंग है और वाइरिंग के क्वालिटी भी है काफी अच्छी है और हैवी भी पहता है आपके जो लाइट को पावर है फुल पावर Teacher रखे जिया साइड में इसका है एक ECU तो ECU भी इसका मतलब की है मेरी खाल से आप इसका एक एक और सोकेट जो लगना हमारी लाइट के अंदर के बाद में आ जाती है इसकी मैनुवल गाइड तो मैनुवल गाइड भी आप देख सकते हो मतलब साफ दिखा रहा है कौन सी चीज का क्या वरक है जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया इसकी सोखिट्स आ गया रिले आ गई लाइट आ गई प्रोलर रैस का जो मैंने भी आपको दिखाया था जस्ट अपकुछ ऐसा है एक और यह इस बॉक्स में तो गाइज यही था इस चांसिस रहेगा और उपर लगाऊंगा तो थोड़ा मतलब की मानते हो ना कि थोड़ा बहार को दिखे का अब देखता हूं कि जो पर्फेक्ट जगर रहेगी तो इसको महाँ पर लगाऊंगा अब लेडी के साथ में उसकी ब्रैकिट है तो ब्रैकिट को भी लगाना जरूर तो यह है वो वाइट वाला बॉक्स जिसके अंदर इसके ब्रैकिट और एलन की वगेरा यह है इसके स्कूरू वगेरा यह ब्रैकिट एक और ब्रैकिट और यह है इसकी एलन की वगेरा और इसकी रबड वगेरा तो इसको लगाते हैं अपनी लाइट के अंदर तो इसी तरी क्या लग रहा है आप इसके अंदर आप स्कूरू लगा दीजिए यह इस तरीके से टाइट हो जाएगी और जैसे कि आप देख पार इधर से और इतर से यह देखो यह पूरी तरीके से टाइट हो चुकी है और यहां पर आप थ्रेड देख रहे होगे यह अपस में मिलके इसक हिसाब से यह लाइट है यह पूरी कर्व है तो आप समझ चुके कि इसको किस तरीके से लगाने है तो इसके बाद में आपको इसका डाइग्राम बताऊंगा वाहिरिंग का तो इस लाइट को लगाने के लिए मेरे को सबसे बढ़िया जगा मिली यहां पर रहे है क्योंकि आ है जगह इसकी इन पर है तो आप करना क्या होगा यह आप देख रहे हो तो यहां पर हमने इसका होल से होल मिला देना है मतलब कि यह होल है और हमने होल यहां पर करना है ताकि हमारा स्क्रूज के इंदर लग सके और हमारी लाइट को मजबूती बंपर से मिल जाए तो लगने जाने के लिए में cl Susуш करूँआए तो आपिको तो सब गारियों में अलग होता इसका को उठा ओम्पर खोल सक्ते हो तो यह ता इसका लोग है तो अब इसके पर बार लगाने फिर इसके वाइरिंग कनेक्शन है तो फिर मैं आपको कनेक्शन बता तो अपनी जो बार है वह इंस्टॉल ओचिक यह अब लगाने इसके कनेक्शन तो कनेक्शन में आपको बता देता हूँ आप याला सॉकिट देख रहे हो यह है इसका RGB भी कंट्रोलर का तो यही एपनी फीट इन्दर infinite दे गा और ये है उपनी आपनी फीर जाली गया चेंगी राइडि तो इसके इन्दर रगदाएंगी आप देखो जो आइस इलिया पर देखो मैंि फेसे से स को न कर दो身 कि लगा दूब आप chínhुल्ड इंग자 multiply और जो इसके wiring के connection है बाकी मैं आपको दिखाता हूँ और यहां से wire होते हुए यह इधर आज जाती है तो इधर मैंने इसका जो रिले था वो मैंने इधर लगा दिये और बैटरी के negative और positive wire इधर आ गए और यह कपलर है तो इस कपलर को मैं controller के साथ में लगा दूँगा तो हमा मैंने किस तरीके से यह तारह लगाई है तो इसे मेरा इधर लग चुका है और मैंने इसकी wire यहां से होते हुए आप एक सामने की तरफ शायद दिख रहा हूँ यहां पर आपको light सी दिख रही है तो वहां से मैंने जो इसके wire तो निकाल दिये वह अंदर की तरफ दिख रहा अब अंदर आ चुक है तो मैं आपको अंदर दिखाता हूँ तो आपको एक hole दिख रहा होगा यह अंदर मैं आ चुका को आड़ीगे यहां से होते हुए निकाल दी मैंने और निकालने की निए देख रहे हो दोनों wire को मैंने अपस पर जोइन कर गे तो आ गई अब connection बस यह पर दोस्तों खतम हो जाएंगे अब यहां पर मैंने खोल करना एक इदर और यहां पर मेरे controller के switch वगएरा दोनों लग जाएंगे इदर दोनों switch लग जाएंगे तो फिर उसके बाद मैं testing करेंगे लाइट है च्छे से काम कर रहे हैं निकारे cng और petrol दोनों है जो दोनों switch ते इंदर लगा दूँगा तो वाइट वाले के अंदर यह है अपना main wiring का और यह अपना मतलब जब आप पास light वागरा काम में यूज में लोगें तो इसका तो यह अपना इसके अंदर आ जाएगा छोटा वाला socket के अंदर छोटा वाला बड़े में बड़े वाला तो इसको य A to Z सब हो चुगी है तो मैं आपको अंदर से दिखाता हूं एक बारी तो दोनों switch हैं वह अच्छे से install हो चुगे आप देख पारे हो पूरे अच्छे से fit हो चुगे यह उपर करने से यह light on हो जाती है एक बारी नीचे करने से यह off हो जाती है इसको दुबारा on करने पर white हो दल लग गया और यह जो आप समझ रहे हो यह पूरा waterproof है जितने भी इसकी उपर covering देख रहे हो सब कुछ waterproof है और मतलब सब काम अच्छे से हो चुका है और यह light है तो light भी मैं आपको भी दिन में चला करके दिखाता हूं तो यह भी white color की चल रही है अगर हम वो जो छो छोटा अपनी light जो है music के साथ में वक करेगी तो अभी दिन हो रहा है तो रात के टैमें में आपको दिखाऊंगा इसकी brightness और कितनी आई है तो भाई अब दोका ऐसा है दिन में तो आपने देख लिया कि किस तरीके से light यह performance है अब देखते हैं इसकी रात में कैसी है और गाड़ी को भी फिर मैं अपके लिए एक ऐसी जगह पर लही जारों जहां पर होता है अंदेरा और रोड भी ठीक है मतलब कि आपको पता चल ज होड़े यहां पर अड़े गटे है इसे थोड़ा हिलना तो बनता ही है तो थोड़ा सही सा रोड है चुका है और टाइम हो रहा है ग्यारा बच के 44 मिनट और अंदेरा हो चुका है और करते हम लाइट को on तो on करने के लिए आप यहां पर एक बटन देख सकते हैं एक बटन यह है एक बटन यह तो इसका यह मेन वाला बटन है तो इसको कर दो उपर अब यह दवाना है तो यह हमारी जो मेन लाइट है उसको ओन कर देगा अब यह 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 इसकी मेन लाइट है यह ओन हो चीकिए आप मैं इसको आफ करता हूं तो यह ओन तो यार आप अपनी आंको आप छोग इसके अंदर स्टॉक लाइट लाइट लगी है जर्दा मैं स्कौन करता हूं तो ये है इसकी स्टॉक आप फर्क देखलो कितना समीन आसमान का फर्क है तो अब हम भी चेक करेंगे इसकी RGB तो RGB के लिए यह मुबाइल में एक अप्लिकेशन अपने डाउनलोड करनी है और यहां से हमने एक Bluetooth से इसको कनेक्ट कर लेना है तो यह है light आपके सामने दिख रही है तो back करते हैं अब लगाते हैं इसके अंदर color तो चलते हैं आपको दिखाते हैं तो इस application के अंदर काफी modes आपको मिल जाते हैं तो अगर मैं चाहूँ अपनी light को यहीं से बंद कर सकता हूं यह बंद हो गई अब यहीं से ओन हो जाएगी और मैं चाहता हूँ इसको music पे चलाना तो यह music के सा में आप इसके mobile से इसको operate कर सकते हो तो यह blue आ गया अब यह देखो light color आ गया यह green आ गया एंड yellow अब यहां पे आ जाएगा red green यह आ गया red तो मतलब यह वी काफी अच्छी चीज़ है इसके अंदर और modes यह रहे यह देखिए इसका ब्रीत color आ गया अब मैं इसको स्टोब करना चाहूं तो यह स्टोब की होएगी यह देख पा रहे हो यह मतलब ऐसा होता है जो पुलिस वालों की तरह हो चुकि यह light इस तरीके से अब इसको music से अब यह music से दुबारा होगा है पढ़िया चीज़ है फुल पैसा वह से लिए आप देख पा रहे हो यह इसका रेड लाइट जल गई अब मैं इसकी white वाली है वो जलाऊंगा यह white तो मतलब काफी आगे तक इसका जो focus है लाइट का वो जा रहा है एंड लाइट को कुछ इसके lens है तो lens इसके भी काफी अच्छे lens है तो मतलब सारे lens है इसके इंदर अच्छे से work कर रहे है और यह light दो हो अब यह पूरा है आगे तक रोड पर पढ़ रही है मतलब काफी आगे तक इसका distance है light का जा रहा है मैं आपको पर कर दिखा है 1,2,3,4 यह मतलब मैं चलकर आ और यह भी तक होड चुका है और काफी ठीक light लगए है तो थम्स अप मेरे कर दो लग रहा है कि यह मेरे सेट अप का इसा हो चुक है क्योंकि अभी जो light पढ रही है यह सीर्फ और सीर्फ और और बिंक कि तो आप समझ सकते हो इसकी light की quality है कितनी अच्छी है और यह light है आप को हर साइज के अंदर अवेलेबल हो जाएगी मैंने तो मंगाया इन से 22 इंची का क्योंकि मेरी गाड़ी के आगे आपने देख लिया कि इतना अच्छा लग रहा है और इनके साइज में आपको मिल जाएगी जो आपको रूफ पे भी लगा सकते हो साइड में भी लगा सकते हो आप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए अगर पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करने ना बोले क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी नहीं नहीं वीडियो लेकरा तो तिल देन बाई फिर मिलेंगे आपके साथ में जल देख नहीं वीडियो